आपको मालू में स्टार फिश की कई ऐसी प्रजातियां भी होती हैं जो कि खुद को रीजनरेट भी कर सकती हैं मालू उनका सिर्फ एक हाथ ही बचा है हाथ कट गया है तो वो हाथ रीजनरेट कर देता है पूरी बॉड़ी को धीरे धीरे और वो हाथ चाहे एक सेंटीमीटर ज दोनों भी हिस से मेल बंजाते हां जब वो दुबारा से फुली रीजनरेट हो जाती है तो वो दुबारा से फिमेल इसने मेरा नामे बारश शर्म आप देख रहोений देख है बस बारश करता हूं आग्की आपको डुच 從 पीत रहागा जो की प्लेयर्स को सिक्यूर्टी प्रवाइड करते हैं 2011 में स्पम वेल का एक अजीब ही बिहेवियर देखने को मिला था जहां पर उनके गुरुप के साथ में एक डॉल्फिन का बच्चा भी था जो की डीफॉर्म हो चुका था और उसको डॉल्फिन के गुरुप ने हटा दिया था अपने गुरुप से क्योंकि वो एक अलग ही टाइप की मचली लग रही थी जिसकी वज़े से वो अब अकेली पढ़ चुकी थी लेकिन स्पम वेले उसको अडॉप्ट कर लिया था और वो उसी गुरुप के साथ में रही भी थी सालो साल आप में से शायद बहुत लोगों कोई बात मालूम नहीं होगी कि एंट्स यानि की चीटी की खुद की आर्मी भी होती है जो की अपने गुरुप को बचाने के लिए फाइट करने जाती भी है अगर किसी ने अटायक कर दिया है जिसके बाद में कुछ जो घायल हो जाते हैं उनके लिए पैरा मेडिक्स की स्कौार्ड भी होती है जो की उनको उस सिचुएशन से निकाल कर सेव जगे लेके जाते हैं और वहाँ पर वो एक चीज़ जरूर देखते हैं कि जिस भी जगे पर चोट लगी है वो इस्टेबल रहे और जो भी घाव है उसको वो चाट के साफ करने की भी कोशिश करते हैं 1999 में फिलिपीन के अंदर अचानक से लाइट चली गई थी और चार करोड लोग अचानक से अंधेरे में पहुँच चुके थे जिसके बाद में सभी लोगों को ऐसा लगने लग गया था कि शायद फिलिपीन के उपर अटैक हो चुका है जिसकी वैसे हमारे पूरे देश की लाइट चली गई लेकिन बाद में पता चला कि जो पावर प्लांट है जहां से उनकी बिजली जनरेट हुआ करती है उसके कूलिंग पाइप में कई सारी जैली फिश फस चुकी हैं जो की करीबन इतनी सारी जैली फिश थी जो पचास ट्रक में भी भरी जाएं तो भी रहा है लेकिन एक नेट्फिक्स का प्रोजेक्ट बनाया गया था डिवी जिसको बोलते हैं यानि कि डूइट यर्सेल्फ जिसके अंदर अगर आप नेट्फिक्स को देखते देखते सो जाते हो तो वह अपने आपी स्विच आफ कर देता है आपके टीवी को और इसी के सार अगर हम टीवी की बात करी रहे हैं तो मैं आपको बतायाता हूँ कि दुनिया का पहला टेलिविजन ब्रॉटकास्ट दरसल 1925 में हुआ था जहां पर जो पिच्चर वो देख रहे थे लोग वो पांच फ्रेम पर सेकंड के हिसाब से चल रही थी I'm sure जब भी आप कहीं खाना खाने जाते होंगे भार और जब बिल चुकारे होते होंगे तब आपको सौफ दी जाती है खास करके रेस्टोरेंट या फिर धावे वगेर हमें ऐसा जादा होता है और वहाँ पर कुछ लोग शर्मा जाते हैं कि यार इतना जादा नहीं लेना मुझे लेकिन बहुत से लोग खुलम खुला मुठी बरके ले लेते हैं सही है पैसे दिये लेना चाहिए और यहीं पर Ikea के founder इन गवार कंपार्ड भी ऐसा किया करते थे जब वो कहीं भार खाना खाने जाया करते थे तो उनको अगर टी बैग मिल जाए शूगर मिल जाए जाया करते थे उसको जबकि उनकी वर्थ उस टाइम में साथ बिलियन यूएस डॉलर हुआ करती थी लेकिन वो फिर भी ऐसा किया करते थे I'm sure हम में से बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो ठंड से बड़ा डरा करते हैं जब भी ठंड आती है टोपा लगा लिया कान पे कुछ म ठंड ना लग जाए उससे डगते हैं आपको मालूमत दुनिया का सबसे महंगा पर्फियूम क्लाइव क्रिश्टन नंबर वन पैसेंट गार्डेंट है जो कि करीबन एक लाख तिरालिस हजार यूएस डॉलर का है जिसको इंडियन करेंसी में अगर करते हो तो होते हैं 30 ml की होती आप कहोगे कि 30 ml की बोतल वो भी एक करोड़ एक लाख रुपे की तो मैं आपको बतायता हूं कि दरसल इस बोतल में लगे होती है दो हजार डाइमंड इसी वज़े से इसकी कीमत इतनी जाता है वरना बहुत सस्ता बेकरा होता तो फिलाल के लिए इस वीडियो के इतना ही ठाह करे वीडियो आपको पसंदा की होता इस वीडियो को लाइक जारू करना शेयर सैरू करना और इसी के साथ और उपनल आपको मालूम में ने छे लागए मैं नेको वीडियो ढ़ली है झाल झाल